दोस्तो आज हम आपको बताएंगे उत्राखंड में इस्तित मसूरी जील के बारे में मसूरी जील उत्राखंडाज्या में इस्तित एक मानब निर्मी जील है जो चारो ओरों से पहड़ों से गिरावा एक छोटा सा मानब निर्मी जील है यहाँ जील वर्तमान समय में मसूरी का सबसे अच्छा परेटक इस्तल बन गया है यहाँ मुख्या रूप से मसूरी का एक परसित पिकने के स्पोर्ट है मसूरी जील दहरदून मसूरी रोड़ पर इस्तित होने की वज़े से मसूरी जाने वाले लगभग 90% परेटकों को अपनी और आकशित करती है यहाँ एक मानव निर्मी जील है जिसे कुछ साल पहले ही सिटी बोड़ और मसूरी दहरदून विकास पर दिकरन द्वारा विकशित किया गया है इस दगे पर दीरे दीरे एडवंचर इस्पोर्स की बडोतरी की जा रही है जहां बर्तमान समय में वोटिंग और एडवंचर बाइकिंग जैसे एडवंचर स्पोर्स की सुविधा उपलप्त है और अगर अब हम बात करें कि मसूरी जील कहां इस्तित है यहां जीर उत्राकंड राज्य के दहरदून जिल्ले में इस्तित है जो दहरदून मुख्य सहर से करीब 30 किलोमेटर की दूरी परवा दहरदून मसूरी रोड पर मसूरी से 5 किलोमेटर पहले ही इस्तित है और अगर अब बात करें कि मसूरी जील में हमें क्या-क्या देखने को मिलेगा और एडवंजर इस्पोर्स करने को मिल सकता है इस मसूरी जील के आसपास के गाउं, दून, घाटी का एक बहतरी नजारा देखने को मिलता है जील के अंदर आपको कुछ बतक भी तैरते हुए देखने को मिल जाएंगे इस जील के आसपास कुछ शॉप्स, ग्रेश्टन और होटर वगेरा भी उपलब हैं जहां से आप मसूरी जील के सुनदर दृश्चा को देखते हुए खाना खाने का आनग हुए सकते हैं यहां पर रवात को ठेलने की सुविदा भी उपलब कराई जाती है यहां पर बच्चों के लिए हांटेड हाउस, हर सो, एडवंचिर, बाइकिंग की सुविदा भी उपलब हैं जिसे बच्चे बहुत इंज्जाई करते हैं मसूरी जीर ने परेटकों को बोटिंग कराने के लिए पैडर वोट इस सुविदा उपलब कराई गई हैं जहां जानेब के बाद परेटक नोका विहार कर मजा ले सकते हैं इसका प्राइस 30 सुपे पर परसन है जो की 15 मिनट के लिए हैं यहां पर आपको कुछ एडवंचर, स्पोर्स जैसे वोटिंग, जीप लाइन, पैराग्लाइडिंग वगेरा उपलब देखने को कहीं सारी चीजे मिल जाती हैं जिससे आप अपने तरीके से इंज्जॉई कर सकते हैं यहां पर पैराग्राइडिंग जैसे एडवंचर, स्पोर्स भी उपलब है जिसका प्राइस 1500 है लेकिन उचाई सिर्फ 500 मिटर ही है जो की प्राइस के अमसार बहुत कम है और अगर अब अब बात करेगी मसूरी जील जाने का सबसे अच्छा समय कौन सा है यहां जाने का सबसे अच्छा समय मानसून का महीना है क्योंकि इस समय इस जील की खुपसूर्ती बहुत जादा बढ़ चाती है और परेटकों की संक्या कम होने की वज़े से यहां का माहौल बिल्कुल शान्त हो जाता है यहां पर गर्मियों और सर्डियों जब बरब पढ़ने लगती है कि समय परेटकों की जादा बीड देखने को मिल सकती है क्योंकि यहां जील धहरदून मसूरी रोड पर इस्तित होने की वज़े से गर्मियों और सर्डियों में उत्रगंट जाने वाले भूत सारे परेटक और अगर अब हम बात करें कि मसूरी जील कैसे जाएं defect आगर आप मसूरी जील जाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको धरदोन जाना पड़ेगा यहां पर आप ट्रेंग बस हवाइज हाशने भी जा सकते हैं तो चले जानते हैं कि अगर आप ड्रेंग बस या हवाई जाज से मसूरी जील जाते हैं तो आप कहां तक जा सकते हैं और उसके बाद आपको मसूरी जील कैसे पहुचा सकते हैं तो अगर हम फर्स्टी बात करें हवाई जाज मसूरी जील का निकरतम हवाई अड़ा जॉली ग्रांट हवाई अड़ा है जो कि यहां से करीब 55 किलोमीटर की दूरी पर इस्तित धहरदून में है एयरपोर्ट से जील तक जाने के लिए बस या टैक्सी वगेरा की सुभिधाय आसानी से उफलब्थ है ट्रेन इस जील का सबसे नजदी की रेलवे इस्टीशन धहरदून रेलवे इस्टीशन है जो यहां से लगभग 30 किलोमीटर की दूरी पर इस्तित हैं यहां से आप मसूरी जील बस या टैक्सी से जा सकते हैं और अगर अगर हम बात करें बस की अगर आप बस से मसूरी जील जाना चाते हैं तो सबसे पहले आपको देहरदून जाना पड़ेगा वहां से आप दूसरी बस या टैक्सी पकड़ के मसूरी जील पहुंच सकते हैं मसूरी जील देहरदून मसूरी रोड से थोड़ा सा नीचे इस्तित है यहां से पैदल इस जील तक पहुंचा जा सकता है सबस्षा रूसरी थाइब है